हाँ तो welcome back guys और क्या हाल चाल है सबके? तो भाई वायरएफ की खतरनाक Spyuniverse के साउथ के सिनेमैटिक यूनिवर्स को टक्कर दे भी पाएगी या नहीं? देखो गाइस वायरएफ के Spyuniverse का और साउथ के सिनेमैटिक यूनिवर्स का कहीं से कहीं तक भी मैच बिल्कुल भी नहीं है।
अब
चाहे दोस्तों बॉलीवुड का Spyuniverse कितना भी खतरनाक बड़ा और किलर ही क्यों ना हो, साउथ का सिनेमैटिक यूनिवर्स एक बब्बर शेर है तो भाई बॉलीवुड का Spyuniverse एक भेगी बिल्ली है। और भाई एक बात मैं डेफिनेटली बिल्कुल बोलूँगा, अगर Spyuniverse के अंदर स्टोरी लिंकिंग बहुत अच्छी तरह से दिखाई गई तो गाइज ये डेफिनेटली बवाल कर देगी, क्योंकि भाई शाहरुख खान, salmankhan, hrithikroshan इंडिया के ये बहुत बड़े सुपरस्टार हैं और वहीं पर salmankhan हिंदुस्तान के सबसे बड़े सुपरस्टार कंसीडर किए जाते हैं तो शाहरुख खान दुनिया के सबसे बड़े सुपरस्टार कंसीडर किए जाते हैं। अगर वाईआरएफ के Spyuniverse का कंटेंट किसी वजह से धमाकेदार और किलर निकल गया ना तो डेफिनेटली हिंदी बेल्ट में साउथ के सिनेमैटिक यूनिवर्स को रगड़ रगड़ के धो डालेगा। But on pan India level ये बॉलीवुड का Spyuniverse साउथ के सिनेमैटिक यूनिवर्स का बाल भी बाका नहीं कर सकता, क्योंकि गाइस आज के टाइम में साउथ वाले ना बाप लेवल की स्टोरी बना रहे हैं। बॉलीवुड एक अच्छी स्टोरी बना सकता है बट साउथ के कंपेरिजन में बॉलीवुड इस टाइम पे नहीं है, बाप लेवल की मूवीज बना रहे हैं साउथ वाले। अभी फिलहाल जो Spyuniverse का पूरा कॉन्सेप्ट है वो pathaan के ऊपर डिपेंड करता है और भाई pathaan का जो मास बॉयकॉट चल रहा है ना ऑल इंडिया लेवल पे बहुत ही बुरा हाल कर सकता है। बट गाइस अगर pathaan की स्टोरी बहुत अच्छी निकली ना तो भाई ये जो बॉयकॉट ट्रेंड चल रहा है ना ये एक प्रमोशनल इवेंट बन जाएगा pathaan के लिए। अभी आप लोगों के सामने लेटेस्ट एग्जाम्पल ब्रह्मास्त्र मूवी है, जितना लोगों ने इस मूवी को गिराने की कोशिश की है ये उतनी ही ऊंचाइयों से उठती चली गई है। और भाई अभी इतना दूर क्या जाना, अभी लेटेस्ट एग्जाम्पल pathaan के सॉन्ग्स और टीजर को ही देख लेते हैं। जितना लोग इस मूवी को बॉयकॉट कर रहे हैं ना भाई उससे कहीं ज्यादा क्रेज न्यूट्रल ऑडियंस में इसका बढ़ता जा रहा है। और भाई अगर हम बात करें लोकेश कनगराज की तो भाई ये बंदा बहुत ही खतरनाक किलर और बड़ा मूवी बनाता है। लोग मूवी देखने के बाद में यही बोलते हैं अनबिलीवेबल। और भाई लोकेश कनगराज के यूनिवर्स के अंदर जितने भी एक्टर हैं सारे के सारे बहुत ही ज्यादा टैलेंटेड है, यानी कि उनका टैलेंट इतना खतरनाक है भाई अगर वो एक डायलॉग बोल देना तो पब्लिक पागल हो जाती है। और भाई इस यूनिवर्स का पार्ट होने वाले हैं kamalhasan, Suriya, Karthi, Vijay Sethupathi, Fahadh Faasil and the biggest man of this universe thalapathyvijay. भाई इस बंदे का स्टारडम लेवल ना अलग ही लेवल पे है, कोई भी इस बंदे को स्टारडम में बीट भाई एक मूवी के ऑडियो लॉन्च पे इतना तगड़ा स्टारडम, इतनी ज्यादा भीड़, guys he is the biggest crowd puller in India.
नहीं कर
और भाई इस यूनिवर्स में अगर लोकेश कनगराज इस बंदे को प्रेजेंट करने में सक्सेसफुल हो गए ना तो guys all records will be shattering down, R I P for all the record. और भाई लोकेश कनगराज के यूनिवर्स की दो मूवी ऑलरेडी आ चुकी है, एक आई थी 2029 में कैथी मूवी और गाइस दूसरी आई थी 2022 में vikram.
और
और गाइस दोनों ही मूवी बहुत तगड़ी ब्लॉकबस्टर हुई थी। बात करें अगर दोस्तों कैथी मूवी की तो मूवी का बजट था सिर्फ 25 करोड़ और टोटल वर्ल्ड वाइड जो कलेक्शन किया था इस फिल्म ने वो था 106 करोड़ का। और भाई सबसे इंटरेस्टिंग चीज ये है कि कैथी मूवी की स्क्रीन जो थी ना वर्ल्ड वाइड वो थी 900, 700 थी दोस्तों इंडिया में और 200 थी ओवरसीज में। तो भाई इतनी कम स्क्रीन में इस मूवी ने box-office को हिला के रख दिया, फाड़ के रख दिया, छील के रख दिया है। तो गाइस इस चीज से हम अंदाजा लगा ही सकते हैं कि भाई लोकेश कनगराज की क्रिएटिविटी लेवल क्या हो सकती है। और गाइस दूसरी बहुत बड़ी ब्लॉकबस्टर मूवी है vikram, जो कि दोस्तों वर्ल्ड वाइड बहुत ही ज्यादा पॉपुलर मूवी बनी है। 400 से 450 करोड़ इस मूवी का world wide box office collection है और ओवरसीज ह्यूमंगस है दोस्तों 125 करोड़। और भाई जो लोकेश कनगराज की नेक्स्ट मूवी आने वाली है वो होगी दोस्तों thalapathyvijay के साथ में thalapathy67। तो डेफिनेटली गाइस ये मूवी तो बवाल कर देगी box-office पे। उसके बाद में आएगी दोस्तों कैथी 2 और फिर उसके बाद में दोबारा box-office पे बवाल होगा दोस्तों, दादा kamalhasan की मूवी आएगी vikram the Rolex. और भाई अगर हम बात करें साउथ के दूसरे सिनेमैटिक यूनिवर्स की तो गाइस वो है केजीएफ चैप्टर 2 के बाद में जो यूनिवर्स जुड़ने वाला है गाइस ये तो बवाल लेवल का यूनिवर्स होगा। इंडिया लेवल पे दोस्तों ये बिगेस्ट यूनिवर्स होने वाला है। Believe me guys this is the biggest biggest ever biggest universe of Indian cinema. KGF two की सक्सेस देख के गाइस हम इस चीज़ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भाई अगर ये सिनेमा चढ़ता हुआ दिखाया, यानी कि अच्छा सिनेमा दिखाया और तो भाई R I P all the records I think five thousand crore definitely world wide collection हो सकता है।
और
गाइस ये केजीएफ का यूनिवर्स में जो कि होम्बले फिल्म्स बना रहे हैं, दो मूवी ऑलरेडी इनकी रिलीज हो चुकी है, KGF chapter one and KGF chapter two. और भाई इन दोनों मूवीज का कलेक्शन बताने की मैं बिल्कुल भी जरूरत नहीं समझता हूँ, क्योंकि दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं कि ये दोनों मूवी box-office पे कितनी तगड़ी तबाही लेकर आई थी। केजीएफ चैप्टर वन के सामने शाहरुख खान की जीरो मूवी रिलीज हुई थी गाइज, उस टाइम पर वो मूवी फ्लॉप हो गई थी। और अभी दो हज़ार बाईस में केजीएफ चैप्टर टू ने कितनी तगड़ा बवाल किया था box-office लेवल पर गाइज, ये बहुत ही तगड़ी मूवी थी। इस यूनिवर्स की अगली मूवी होने वाली है दोस्तों डार्लिंग प्रभास की सलार, जिसके कुछ पोस्टर्स ने ही दोस्तों इस मूवी के लिए एक अलग सेपरेट फैन बेस खड़ा कर दिया है। सलार के बाद में हो सकती है दोस्तों केजीएफ चैप्टर थ्री और उसके बाद में शायद हो सकती है एनटीआर थर्टी वन। इन दोनों मूवी में दोस्तों कौन सी पहले आएगी कुछ डेफिनेटली कंफर्म नहीं है। बट गाइस इस यूनिवर्स की अगली मूवी होने वाली है सलार, जो कि box-office पे तबाही क्या सब कुछ खत्म कर देगी भाई अगर ये मूवी बहुत ही शानदार निकली तो।
तो
दोस्तों box-office पर जो केजीएफ चैप्टर टू ने नहीं किया ना, वो ये मूवी करने के लिए केपेबल है, क्योंकि भाई डार्लिंग प्रभास का स्टारडम बहुत ही खतरनाक है। और भी अगर ये प्रभास की Salaar movie triple R, KGF या बाहुबली सीरीज की तरह मास्टरपीस निकली ना, तो भाई इंडिया तो इंडिया box-office पे सारे रिकॉर्ड्स ब्रेक कर देगी, इंडिया में भी और ओवरसीज में भी।
है।
गाइज मैं इन तीनों यूनिवर्स के लिए ना बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड हूँ। SPyuniverse बहुत ही बेहतरीन, साउथ का सिनेमैटिक यूनिवर्स बहुत ही बवाल लेवल का, भाई मैं बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड हूँ इन तीनों यूनिवर्स के लिए। बट गाइस बॉलीवुड का SPyuniverse साउथ के सिनेमैटिक यूनिवर्स को बीट नहीं कर सकता। बॉलीवुड का SPyuniverse इंडियन लेवल पे दोस्तों 500 करोड़ तक सीमित है, बट साउथ का सिनेमैटिक यूनिवर्स हजार करोड़ के केपेबल है इंडिया लेवल पे। hrithikroshan, salmankhan, शाहरुख खान, भाई इन तीनों बंदों ने ना बहुत ही ज्यादा मेहनत की है SPyuniverse को बड़ा बनाने के लिए। और गाइस अगर इस SPyuniverse ने हिंदी बेल्ट में साउथ मूवीज को बीट कर दिया तो भाई इन तीनों की मेहनत ना सक्सेसफुल साबित होगी। तो गाइस आप लोग ना comment करके बताना कि आप लोग कौन से यूनिवर्स के लिए बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड हो और कौन सा एक्टर आपका फेवरेट है। तो गाइस मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।